देखिए, ये तो आरोप अरविंद जी के ऊपर बहुत पहले से लगते आ रहे हैं, हर चीज़ में मीन मेख निकालना। पहले से लेकर के आज तक पाँच साल अभी पूरे नहीं हुए हैं। जितने अरविंद जी ने अपने मैनिफेस्टो में वायदे किए थे वो एकदम तो पूरे हो नहीं सकते। टर्न बाई टर्न बाई धीरे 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 आज यहाँ तक हम पहुँचे हैं। अब यदि इस चीज़ को आज इम्प्लीमेंट किया, इसको सियासी दौर में इलेक्शन से देख करके यदि कोई देखता है, वो अपनी सोच है, लेकिन काम कर रहे हैं, जनता के लिए कर रहे हैं। यदि फ्री कर रहे हैं, जनता के लिए फ्री किया है। अब एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ रजनीश तिवारी जी, जित लोग कहते हैं यार अरविंद जी ने तो बिजली फ्री कर दी, पानी भी फ्री कर दिया, हॉस्पिटलों में मेडिसिन भी फ्री है, किराए भी फ्री हैं, फ्री फ्री फ्री। ये पैसा जब स्टार्टिंग में अरविंद जी चुनाव लड़ रहे थे, अपनी रैलियों में बोलते थे हो ही नहीं सकता, बिजली कम हो ही नहीं सकती, स्कूलों के फीस बढ़ने से कोई रोक ही नहीं सकता। अरविंद जी पे डाउट कर रहे थे। वो आईआईटीएन दिमाग है, सेंटर सरकार से पैसा भी उतना नहीं मिलता और उसी पैसे को ऐसे मल्टी मैनिपुलेशन करके ज़रूरत की चीज़ों के ऊपर। और एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जनता का पैसा और यदि दिल्ली सरकार के पास सुविधा देने के लिए है और जनता को लौटा रहे हैं, तो इसको चुनावी मुद्दा, और फिर चुनावी में क्यों नहीं बेनिफिट मिले? मिलना चाहिए। जब काम कर रहे हैं, राजनीतिक पार्टी में हैं, उसका बेनिफिट भी लेंगे। लेकिन केवल ये कहना कि ये तो काम ही चुनाव के लिए कर रहे हैं, वो ठीक नहीं है। मैं इससे एग्री नहीं हूँ।
नहीं, ये विपक्ष का आरोप था और आरोप लगाते चले आ रहे हैं कि जो है ये जितनी योजनाएँ अभी निकाली जा रही हैं, ये चुनाव को ले देखते हुए निकाली जा रही हैं।
देखिए, पहले तो अंकुश था, बहुत ज़्यादा अंकुश था। अरविंद जी ने तो एक बार ये भी कहा था कि मैं एक ऐसा सीएम हूँ, अपनी मर्ज़ी से एक पेन नहीं खरीद सकता सरकारी पैसे से। अब कुछ दिन पहले थोड़ी सी राहत मिली थी, आपको भी पता है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने थोड़ी सी राहत दी है कुछ फील्ड में, उसके तहत काम कर रहे हैं। और फिर आपने देखा है एलजी हाउस में अरविंद जी क्या करना चाह रहे थे, मोहल्ला क्लिनिक तो बनाना चाह रहे थे। मोहल्ला क्लिनिक बनने से इस देश का एक नाम हुआ है। पहले क्या था, लोग देखते थे यूएसए में ये हो रहा है, इंडिया में भी होना चाहिए, इंग्लैंड में ये हो रहा है, वेस्टर्न कंट्री में ये हो रहा है, इंडिया में भी होना चाहिए। आज मोहल्ला क्लिनिक जो अरविंद केजरीवाल जी ने थ्री लेयर हेल्थ सिस्टम बनाया है, इस सिस्टम को यूएसए वाले बोल रहे हैं कि ये हर कंट्री में होना चाहिए, देखने के लिए आते हैं। अब विपक्ष की तो बात हर चीज़ में, और वो मोहल्ला क्लिनिक लड़के दस दिन तक एलजी के वेटिंग रूम में सोफे पर लेट करके तब उसकी परमिशन लेके आए थे। अब मोहल्ला क्लिनिक भी यदि विपक्ष ये कहेगा कि तो चुनाव को देखते हुए कर रहे हैं तो विपक्ष की मानसिकता पे मुझे तो प्रश्न चिन्ह लगता है कि वो सही क्रिएटिव मुद्दे को भी जब ऐसा भटका रहे हैं, जनता में एक दूसरा देना चाह रहे हैं संदेश तो मैं तो इस बात के खिलाफ हूँ। और as a human being as a Hindustan का अच्छा नागरिक होने नाते मैं उनसे ये कहता हूँ, परमात्मा उनको सद्बुद्धि दे, अच्छे काम की प्रशंसा करें और क्रिएटिव, जो क्रिएटिव आलोचना करें, कुलोचना ना करें। जो काम अच्छा है, यदि दवाइयाँ फ्री मिल रही हैं, उसमें किसी को क्या ऑब्जेक्शन है? एक गरीब आदमी है, जे जे क्लस्टर में रहता है, आप किसी मोहल्ला क्लिनिक में देखने जाओ, लाइन लगी मिलेगी, लोग कितने खुश हैं। डॉक्टर एक फ़ीस कितनी लेता है दिल्ली में? पाँच सौ से फाइव हंड्रेड से तो कम किसी की फ़ीस भी नहीं है, ऊपर से मेडिसिन। यदि वहाँ जा कर के इलाज हो रहा है और उसमें भी मीन मेक निकाल करके अरविंद जी तो राजनीति के लिए कर रहे हैं, राजनीति के लिए कर रहे हैं, ठीक है, राजनीति करने आए हैं, राजनीति के लिए करेंगे और काम के बदले वोट भी मांगेंगे, ये अधिकार है, संविधान ने दिया हुआ है। अब विपक्ष अपना काम करता है, कर रहा है, इसमें हम तो कुछ कह नहीं सकते। लेकिन मेरा उनसे हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है, जो अरविंद जी ने अच्छे काम किए उनको स्वीकार करना चाहिए विपक्ष को।
बिल्कुल।